Hello everyone, welcome back my YouTube channel. कैसे हो आप सब? I hope सब अच्छे होंगे। तो मैं आपकी अपनी Uma Verma blog चैनल से आज मैं आपका स्वागत करती हूँ न्यू एक डिश के साथ। न्यू तो नहीं है, वैसे है पुरानी। तो आज ये लंच का टाइम था, तो मुझे ना पकौड़े खाने की बहुत ज़्यादा क्रेविंग हो रही थी। तो मेरा बहुत मन कर रहा था कि कोई आए या कोई होता यहाँ पे तो मुझे बना के कोई खिलाता। तो जैसे कि आपको पता है मैं बाहर रहती हूँ, तो कौन बनाएगा, मुझे खुद ही बनाना पड़ेगा या तो बाहर किसी रेस्टोरेंट में जाके खाना पड़ेगा। तो फिर मैं बोला नहीं, उठो बनाओ और खुद खाओ। तो यहाँ पे मैं बना रही थी, थोड़ा सा मैंने शूट कर लिया, बना रही थी और अयान अंदर खा रहा था। तो मैंने एक हाथ से फ़ोन पकड़ा हुआ था, एक हाथ से मतलब, अ, इसको कर रही थी। तो उसका फिर हस्बैंड आ गए तो थोड़ी सी क्लिप उन्होंने बना दी। तो सच में बहुत ही मन कर रहा था। और ये मैं न्यू कढ़ाई लेके आई हूँ, आपको ब्लैक से दिख रही होगी, ये फर्स्ट टाइम मैं यूज़ कर रही हूँ। ये लोहे की कढ़ाई है और कहते हैं कि लोहे के बर्तन में खाना बनाना चाहिए क्योंकि उसमें आयरन होता है। तो अभी पर्सनल मैं अपने लिए लेके आई हूँ। वैसे मेरे पास और कढ़ाई है, स्टील की भी है, सिल्वर की है, तो ये स्पेशल हस्बैंड मेरे लिए लेके आए थे। तो फर्स्ट टाइम इसको यूज़ कर रही हूँ। तो मैंने सोचा ज़्यादा ऑयल का मतलब खाना बन रहा है, पकौड़ी वगैरह बन रही है, तो इसी कढ़ाई में बनाती हूँ। तो ये पालक की पकौड़ी है और मैंने इसमें दो तीन प्याज ऐड किए थे। सच में बहुत ही अच्छी बनी थी और बिल्कुल कुरकुरी बनी थी। मतलब एक मन ना तृप्त हो गया था खा के, और जो मेरा मन कर रहा था वो बिल्कुल ठीक हो गया था। बस मैंने पकौड़ी खाई थी, लंच वगैरह नहीं खाया था। लंच वगैरह इन्होंने भी थोड़ा बहुत ऐसे खाया था बाद में, क्योंकि पेट इससे भर गया था हमारा। तो सच में बहुत मन किया, तो बना के मैं खाने लेके जा रही हूँ बाहर। आइए आप भी खाओ हमारे साथ, आप भी इंजॉय करो हमारे साथ, अ, क्योंकि सर्दी में तो ऐसी चीज़ें खाने का बहुत मन करता है और इस टाइम तो मेरा बहुत ही मन करता है। और साथ में मैंने सॉस रखा था क्योंकि मुझे चटनी वगैरह ऐसे अच्छी लगती है। तो फिर उसके बाद यह है शाम का टाइम। तो हम यहाँ पे पास में ना मेला वगैरह लगा है, जैसे शॉप्स वगैरह। अब तो ये बिल्कुल जब हम गए ना तो ये सब दुकानें ना उठ गई थी। तो लास्ट मैंने आपके साथ जो वीडियो शेयर किया है उसमें मैंने बताया था कि यहाँ पे जो मैंने झांसी की लगा वीडियो आपके साथ शेयर किया था, तो कि मैं वहाँ पे पास में मेला वगैरह लगा है तो कभी जाऊँगी तो आपके साथ शेयर करूँगी। बट जब मैं गई फ्रेंड्स तो वहाँ पे मतलब लास्ट दिन था, आज ख़त्म हो गया है, सब दुकानें वगैरह उठ गई थी। बट थोड़ा बहुत खाने की आइटमें थी और कुछ शॉप्स वगैरह थी, बर्तन वगैरह और खाने की आइटमें ज़्यादा थी। ये लास्ट दिन था, सारे पैक्स कर अपना सामान वगैरह पैक कर रहे थे। और मतलब और सब सामान था झूले का और जो भी होता है बच्चों के बच्चों के जो भी यूज़ करने वाला काम था मतलब खेलने कूदने वाला सब था। टॉयज़ वगैरह थे, रनर वगैरह, मैट वगैरह, मतलब काफ़ी सामान था भी, बर्तन वगैरह ऐसी शॉप्स वगैरह खुली थी। बट ज़्यादा खाने की और मैट वगैरह के कंबल, रजाई, ये दुकानें अभी थी। वो लास्ट मतलब उठ रहा सामान पैक कर रहे थे, बट बहुत ज़्यादा थी। तो उसके बाद हम अयान को ले गए ट्रेन पे बैठाने के लिए, क्योंकि जैसे कि मैंने आपको पहले बताया तो थोड़ी सी क्लिप मैंने ऐड की थी उसको, तो वहीं पे जाना था, बट बारिश की वजह से मैं आपके बताऊंगी आगे चल के, बारिश के वजह से उस दिन बारिश हो रही थी जब हम गए थे, तो वो ख़राब हो गया था। और फिर हमने बोला इस पे बैठ, ये ज़्यादा ना हाइट पे नहीं जाता, सेम टू सेम मेरी तरह है, डरता है, तो इस पर बैठने के लिए तैयार हो गया था। तो काफ़ी इसने एंजॉय किया। जब ये इधर एंजॉय कर रहा था तो मैं आसपास टहल रही थी, शॉप्स वगैरह देख रही थी, तो हस्बैंड ने थोड़ी सी क्लिप ले ली मेरी यहाँ पे। तो काफ़ी इंजॉय किया यान ने। इससे पहले बहुत बच्चे बैठे थे, फिर ये भैया मतलब उठा रहे थे सामान को कि हमने जाना, तो फिर हमने अयान को बैठा दी थोड़ी देर के लिए। इसका प्राइस था फोर्टी रुपीज़। तो काफ़ी इंजॉय किया अयान ने। तो अब ये उठ रहा है और आसपास भी ना अभी बहुत आ, मतलब ही था बच्चों के अकॉर्डिंग, जैसे हॉर्स वगैरह या कुछ स्लाइडिंग वगैरह, बहुत अभी सामान था। तो अयान एक या दो जगह गया था और ज़्यादा नहीं बैठा ये, क्योंकि एक तो वैसे बारिश हो रही थी और शाम का टाइम था। वैसे आपको यहाँ लाइट दिख रही है बट ज़्यादा मतलब और भी सामान बाय वगैरह करते हम लेट हो गए थे। और उसके बाद ये पूरा मैंने म्यूट इसलिए किया क्योंकि यहाँ पे सॉन्ग वगैरह चले हुए थे, जो झूले वगैरह थे ना यहाँ पे गाने वगैरह चले हुए थे। अगर मैं ऐसे वीडियो बनाती तो मेरा कोई फ़ायदा नहीं होता, क्योंकि उसमें कॉपीराइट आ जाता। काफ़ी ज़ोर से म्यूज़िक चला हुआ था और अयान ना आगे डांस भी कर रहा होगा, आप देखना उसमें। तो ये डक वगैरह मतलब छोटे छोटे बच्चों के लिए बहुत ही ज़्यादा है। तो हाथ में मैंने सामान लिया है छोटा छोटा कुछ जो मैंने बाय किया वो था ये, और कुछ हस्बैंड के बैग में डाला मैंने, उनके पास है बैग। तो इस पे जाने के लिए बोला था यान, बट ये ना पूरा ख़राब हो गया था बारिश की वजह से, तो मैंने इसको मना किया कि आगे कुछ और बैठ ले। तो काफ़ी इंजॉय किया, मतलब थोड़ी थोड़ी सी धूप आ गई थी उस टाइम, बारिश कम हो गई थी। तो जब दिन में जो पकौड़े वगैरह आपके साथ शेयर कर रही थी तब बहुत बारिश लगी थी, तो मतलब कोई जाने का प्लान नहीं था, सीधे फिर थोड़ा सा मौसम ठीक हुआ तो शायद हमारी किस्मत था, लास्ट दिन था तो हम ऐसे चले गए, तो घूम लिए। और मतलब खाने के आइटम थी तो हमने खाना वगैरह खाया यहाँ पे, और आइसक्रीम, और एक ना यहाँ पे पापड़ मिल रहा था बीस रुपये का, मैंने पीछे आपको बताना भूल गई, छोटी सी लड़की थी वो बना रही थी, बहुत टेस्टी था, बहुत बड़ा, मतलब क्या बोलूँ, रोटी से अगर तीन चार रोटी मिक्स करके इतना बड़ा पापड़ बनाया था बीस रुपये का, बहुत ही टेस्टी था वो। और वो खाया हमने छोले भटूरे, आइसक्रीम और कुछ पर कुछ चा चाट पापड़ी कुछ ऐसा वैसा थोड़ा थोड़ा खाया मैंने। भटूरा तो एक ही खाया, एक भी नहीं खाया था पूरा, बट लंच नहीं किया था हमने तभी जाके।
वही पकौड़े वगैरह खाई थी ना, उसके बाद तो छः, पाँच छः बजे का टाइम था, थोड़ा बहुत हमने वो खा लिया। और काफ़ी इन्जॉय किया क्योंकि मौसम ठीक था, ना ज़्यादा ठंड, ना ज़्यादा गर्मी। तो बस, अब मैं बोल नहीं सकती कि आप भी जाना क्योंकि ये हमारा भी लास्ट दिन था और देख सकते हो आप मेरी हालत। <laughs> कोई बात नहीं। और आगे ये हॉर्स वाला था ना, लकड़ी की काठी काठी पे घोड़ा घोड़। ये बहुत अच्छा था। बड़े मतलब जो मदर वगैरह थे, फादर वगैरह, वो बच्चों के साथ ऊपर जा रहे थे। तो उनके साथ मतलब पकड़ के हॉर्स पे बैठाया था बच्चों को। तो काफ़ी बच्चे एंजॉय कर रहे थे। और ये वीडियो है फरवरी, चार पाँच फरवरी की है। उसके बाद आज कितनी है? ग्यारह बारह फरवरी मेरे को याद नहीं है। तो ये कल, पिछले कल का वीडियो, आज मैं इसको एडिट कर रही हूँ। तो ये पिछले दिन का वीडियो है, जब हम बाहर गए थे खाना खाने के लिए। खाना क्या, मुझे थोड़ा ऐसा मेरी तबीयत ख़राब थी, शाम का टाइम था और कुछ बनाने का वो नहीं था। ये साढ़े सात, आठ बजे का टाइम है शायद, और खाना बनाने की हिम्मत नहीं थी, तबीयत ख़राब हो गई थी मेरी। और तीन चार दिन से मुझे ऐसा लग रहा था कि मैं कुछ मिर्ची वाला खाऊं, जैसे चाउमीन वगैरह। तो मेरे हस्बैंड के मन में था कि इसके मुंह से निकला तो मैं इसको खिलाऊंगा खिलाऊंगा। तो ज़बरदस्ती जल्दी आ गए थे ऑफिस से, सात बजे के बाद ये ऑफिस से आ गए थे। तो ये मेरे को ज़बरदस्ती लेके गए। तो मैंने इनको बोला मैं कब जाऊँ, कब तैयार हूँ, मेरे में हिम्मत नहीं है। तो इनका मन था कि ये तो घर भी ले आते, पर इनका मन था कि ये साथ चले, बाहर चले, इसका थोड़ा मूड चेंज हो और कुछ बाहर की हवा से मतलब इसकी तबीयत वगैरह ठीक हो। तो ये ज़बरदस्ती मेरे को ले गए थे। तो आप मेरे फेस से देख सकते हो, मेरा फेस पूरा उतरा हुआ, मेरी तबीयत बहुत ख़राब थी। तो मैं गई और चाउमीन खाई मैंने थोड़ी सी, काफ़ी टेस्टी थी। ये पुराने वाले रेस्टोरेंट में गई जहाँ अयान को बहुत अच्छा लगता है, और अयान को यहाँ का जो पिज़्ज़ा ना बहुत टेस्टी लगता है। और सच में ये टेस्टी होता है पिज़्ज़ा, बच्चों के लायक होता है, सॉफ्ट होता है डोसा पिज़्ज़ा। जो दूसरा होता है ना पिज़्ज़ा, वो थोड़ा हार्ड होता है, जो मैदे का होता है। जैसे पिछले अयान के बर्थडे पे हम इतने बड़े रेस्टोरेंट में गए थे जो काफ़ी मतलब महंगा था, कॉस्टली, जिसके एक रोटी थी हंड्रेड रुपीज़, एटी रुपीज़, ऐसा प्राइस था उस एक नॉर्मल रोटी का। तो वहाँ पे पिज़्ज़ा खाया था, इतना टेस्टी नहीं था, बट अयान को मेरे यही पसंद है, तो हमेशा बोलता है। इसने एक दो पीस खाने होते तो इसने खाया, और मैंने जो प्लेट में चाउमीन ली ये खाई, और एक पीस मैंने पिज़्ज़ा का खाया, और उसके बाद हम घर आ गए, एंजॉय किया। इस होटल में हम मतलब रेस्टोरेंट में इसलिए जाते हैं कि मेरा अयान यहाँ पे खा लेता है, और जहाँ मर्जी बाहर जाओ ना, इसको कहीं का पिज़्ज़ा नहीं पसंद। जैसे कि मैंने आपको बताया, अयान के बर्थडे दिन हम बाहर गए तो बोलता मम्मा मुझे उसी पुराने होटल में लेके चलो। ये देख सकते हो आप कितना एंजॉय कर रहा है। तो फ्रेंड्स, कैसी लगी आपको मेरी आज की वीडियो? I hope आपको अच्छी लगी होगी। तो प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना। ऐसे ऐसे मैं आपके साथ न्यू वीडियो लेके आऊँगी। बाय बाय, टेक केयर, शुभ रात्रि।